दोस्तों, आपका channel piping and mechanical Gyan में तहे दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं कि confined space में एंट्री करने से पहले कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं जिनको मेक श्योर यानी कि सुनिश्चित करना बहुत ज़रूरी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सीएससी यानी कि confined space entrant यानी कि जो confined space के अंदर जाने वाले हैं उन सभी पर्सन का confined space का ट्रेनिंग होना चाहिए और उनके पास सीएससी कार्ड होना चाहिए या HSSE training passport पर confined space वाले Colunm में confined space ट्रेनिंग का सिग्नेचर होना चाहिए। उसके बाद वैलिड परमिट होना चाहिए। उसके बाद confined space को आइसोलेट किया गया है क्या, ये भी कंफर्म करना है। उसके बाद गैस टेस्ट हुआ है क्या, मेक श्योर करना है। उसके बाद प्रॉपर वेंटिलेशन हुआ है कि नहीं, ये भी सुनिश्चित करना है। उसके बाद confined space में कंप्रेस्ड गैस तो नहीं है, ये भी कंफर्म करना है। उसके बाद confined space के अंदर 24 वोल्ट का लाइट होना चाहिए जो जीएफसीआई या ईएलसीबी से अटैच्ड होना चाहिए। उसके बाद इमरजेंसी रिस्क्यू प्लान है कि नहीं, ये भी कंफर्म करना है। रिस्क्यू प्लान यानी कि वहाँ इमरजेंसी रिस्क्यू टीम है कि नहीं, स्काबा है कि नहीं, फर्स्ट एड किट है कि नहीं, फायर एक्सटिंग्विशर है कि नहीं, ये सब भी मेक श्योर करना है। उसके बाद ऑथराइज्ड hole watcher वहाँ प्रेजेंट होना चाहिए। उसके बाद एंट्री एग्जिट लॉग शीट होना चाहिए। उसके बाद confined space एरिया बैरिकेटेड है कि नहीं, ये भी मेक श्योर करना है और वार्निंग साइन बोर्ड होना चाहिए। उसके बाद entrant को बॉडी हार्नेस पहनना है। उसके बाद जो भी पर्सन confined space में जाने वाले हैं उनका टूल बॉक्स मीटिंग करना है या एलएमआरए कंडक्ट करना है। एलएमआरए यानी कि लास्ट मिनट रिस्क असेसमेंट। उसके बाद entrant के पास प्रॉपर पीपीई और मल्टी गैस मॉनिटर होना चाहिए। तो इन सभी चीज़ों को confined space में एंट्री करने से पहले मेक श्योर करना है।